सभी का मंगल हो, नमस्कार। उठा ले भाई, उठा ले, बुजुर्गियत का लुत्फ उठा ले। अगर आपको भगवान ने हर तरह से सक्षम बनाया है, संपन्न बनाया है, आपको किसी प्रकार का कोई वैसे कोई दिक्कत नहीं है, कहते हैं ना आर्थिक दिक्कत तो मतलब ही नहीं है, वैसे भी आपके कोई टेंशन नहीं है, एक जनरली मतलब आपको कोई परेशानी नहीं है, कोई आपदा विपदा त्रासदी नहीं, कोई महामारी बीमारी ऐसी कुछ भी नहीं है, मतलब जिससे आप अशक्त हो, तो उठा लो, ठीक है ना, लुत्फ उठा लो, बुजुर्गियत का लुत्फ उठा लो। भाव मेरे यहाँ पर ये आ रहे हैं कि आपके बच्चे अच्छा कमा रहे हैं, कर रहे हैं, वो उनको अपनी, उनको अपने काम से मतलब उनका फुर्सत नहीं है। देश में विदेश में कहीं पे भी रहते हैं आपसे दूरी पे, आपका अपना क्या कहता है अट्ठावन साल पूरे करके आपने रिटायर हो लिए, सर्विस से रिटायर हो लिए, या वैसे भी आपका काम बिजनेस था बच्चों ने संभाल लिया, अब आप अट्ठावन साल के हो गए, आप साठ के हो गए, अब आप पूरी तरह आप ये चाहते हैं मैं कुछ अपने हिसाब से भी चलूँ, जीवन को अपने हिसाब से जीऊँ, वो चाहे धर्म में हो, समाज में हो, कर्म में हो, किसी भी चीज़ में हो, भरपूर आप लीजिए, आनंद के साथ करिए आप, ठीक है ना। लेकिन हमारे भारत के अंदर क्या रहता है, कई तरह की इसमें भी दिक्कतें आ जाती हैं। पहली तो सबसे बड़ी दिक्कत आती है पत्नी की। आमतौर पर पुरुषों के साथ ही ऐसा होता है, पत्नी की। वो पत्नी ताने मारे जाएगी, सुनाई जाएगी, इन्होंने काम छोड़ दिया, वो कर दिया, बच्चे अपना कर रहे हैं, बताओ अकेला लड़का काम कर रहा है, इनको भी दुकान में साथ देना चाहिए। भाई वो अब उसका मन नहीं है, बहुत कर लिया। आपके पास दो बच्चे थे, एक लड़का एक लड़की, या दो लड़के थे एक लड़की थी, सबकी शादी कर दी, ब्याह कर दिया, सारे काम पूरे हो चुके, वो अपन निर्मित हो चुके श्रीमद् भगवत गीता के हिसाब से उसने अपने सारे कर्तव्य पूर्ण कर दिए। अब वो चाहता है अब मेरे बुजुर्गियत की लाइफ जो आगे की है, वानप्रस्थ से पहले पहले, क्योंकि वानप्रस्थ का अर्थ होता है पिचहत्तर साल, तो पिचहत्तर साल के अंदर क्या रहता है, आदमी बड़ा अशक्त अशक्त सही हो जाता है एक प्रकार से, वो ज़्यादा चल फिर नहीं पाता, अधिकांशों के साथ ऐसी दिक्कतें बन जाती हैं, ठीक है ना। अपना बस होले होले चलता, ज़्यादा दूरी पे नहीं। तो वही चीज़ है कि उससे पहले वो चाहता है कि भाई मैं साठ से पिचहत्तर से पहले पहले, मतलब साठ खास तौर पे सत्तर बहत्तर साल की उम्र तक, मतलब पिचहत्तर तक, वही चाहता है मैं जितना घूम सकूँ घूम लूँ, या जो मेरे मन की इच्छा हो मैं पूरी करूँ, चाहे वो समाज के लिए करना चाहता है सामाजिक योगदान, ठीक है ना, तन मन धन से, जैसे भी हो, तन से मन से धन से, तीनों से, दो में से एक से, ठीक है, इसी प्रकार के धर्म के लिए या, या देश के लिए, जो भी उसकी इच्छा। लेकिन सबसे पहली बाधक तो परिवार वाले बनते हैं, ताने मारे जाएंगे, बेचारा वो जैसे तैसे करता है, थोड़ी थोड़ी छूट देंगे, ठीक है। अगर वो सर्विस से रिटायर हो गया और बच्चों ने बिजनेस करेगा तो वो अपेक्षा रखते हैं, पत्नी भी अपेक्षा रखती है कि बच्चों के साथ बैठे, बच्चे अपेक्षा रखते हैं पिताजी हमारे साथ बैठे, पूरे समय नहीं, दो घंटे दें, एक घंटा दें, या उनके जिम्मे कोई ऐसा काम रख दिया जाएगा अकाउंट्स का या कोई भी चीज़ का जो कि वो ये करें, ठीक है ना, वो उसी में लगा रहता है। उसको भी आनंद इसलिए आता है, कारण है उसके पीछे। कुछ व्यक्ति होते हैं जिनको कि मतलब मोह नहीं छूटता। ये वीडियो उन मोह वाले व्यक्तियों के लिए नहीं है।
भाई आपको जो करना करिए, ये उन लोगों के लिए जिनके अंदर एक तड़प बन जाती है, अब मैं मेरे हिसाब से जीऊँगा, मेरे हिसाब से मेरे को चलना है, बहुत कर लिया, बच्चों के लिए मैंने सब कुछ कर दिया, वो कहते हैं ना गाड़ी घोड़ा मकान सब चीज़, शादी ब्याह सब कर दिया, सब सेट कर दिया। ये वीडियो उनके लिए है, ठीक है। तो फिर इसीलिए मैंने कहा ना, उठा ले लाभ, मज़ा, लुत्फ उठा ले, बुजुर्गियत का लुत्फ उठा लो। तो ये जब भी हो सकता है जब आप अपने आप में सशक्त रहो, कहीं भी आना हो जाना हो खुले दिल से, घर में साफ कह दो भाई तुम्हारे चिल्लाने से, तुम्हारे मेरे को बार बार ताना मारने से मेरे फ़र्क नहीं पड़ता। इतना काम कर कर के, इतनी मेहनत कर कर के, इतना समय लगा लगा के अब मेरी चमड़ी भी जो है ना वो अदृश्य रूप में गेंडे वाली हो चुकी है, तुम्हारे कहने से कुछ फ़र्क नहीं पड़ना मेरे। मेरे को घूमने जाना है, मैं तो गाड़ी उठाऊंगा, ड्राइवर लूँगा, जाऊँगा या अकेला जाऊँगा। मेरे को कहीं भी कुछ करना करना, मैं तुम्हारा बाउंडेड नहीं हूँ, अकाउंट्स का काम नहीं करूँगा, कोई चीज़ देखूंगा नहीं, कुछ करूँगा, आदमी रखने आदमी रख लो, तुम्हें कैसे मैनेज करना कर लो। कल को मैं संसार चला गया तब भी तो तुम मैनेज करोगे। अरे भाई कमाल की बात है, करोगे कि नहीं करोगे? लेकिन नहीं, तो ये आपको करना है। आमतौर पर होता क्या है कि मान लीजिए बच्चे भी सर्विस करें और आप भी सर्विस से रिटायर हो गए, चाहे आप दोनों धनी बहू रिटायर हुए हो, चाहे अकेले आप हुए हो, लेकिन होता क्या है कि पत्नियां टिकने नहीं देती हैं आपको, कोई ना कोई कोई ना कोई चीज़ आपको बताई चलेंगी ताकि आप घर पे मतलब कुछ ना कुछ काम करे रखो। अब आप चाहते हो कि मैं एक बार में व्यवस्थित तौर पे सारी चीज़ कर दूं, लेकिन नहीं, ये स्वभाव है स्त्रियों का, वो भी नहीं चाहती, जबकि अगर वो अपने पति का साथ दे तो कितना अच्छा रहे। मैं फिर कहना चाहता हूँ, बुजुर्ग बुजुर्गियत का लुत्फ उठाने का अर्थ यही रहता है, आप आपस में बैठ के एक दूसरे को खुश तो करिए। कैसे खुश करेंगे? अब बुजुर्गियत में वो सारे कहते हैं रोमांटिक भाव लाने की चेष्टा करो, नहीं रोमांटिक भाव आते, ज़बरदस्ती करो, एक पक्ष को आता है तो वो करो, दोनों पक्ष को नहीं आता तो भी आपस में बात करो, कोई ना कोई विषय पर चर्चा करो, कोई ना कुछ करो, कुछ बच्चों जैसे बन जाओ, कुछ क्या कहते हैं आपस में क्या कहते हैं मतलब कुछ ना कुछ रोमांटिक भाव, रोमांच रोमांच करो, कुछ भी करो, कुछ बातें करो, हर तरह से हंसने के का प्रयास करो। मतलब आपको वो अभिनय में आना पड़ेगा अगर आप इस चीज़ के आदी नहीं है तो। गंभीरता लिए भी अगर आपने सारी ज़िंदगी निकाली तो अब आपको अपनी गंभीरता, अपनी जो भी आप कम बोलते अल्पभाषी, वो सब चीज़ छोड़नी पड़ेगी अपने जीवन साथी के लिए, क्योंकि आपका जीवन साथी अल्पभाषी नहीं है। संयोग से अगर दोनों अल्पभाषी तो भी अपने आप को एक दूसरे को खुश रखते हुए, खुश रखने का खाली ये नहीं होता कि मैं खाना पीना कपड़ा लत्ता सब दे रही हूँ या भी मैं भी इसके लिए सारी सुख सुविधा का सामान जुटा रखा है, ये नहीं होता, विचारों से होता है। आखिर खाली कितनी देर तक बैठे रहोगे सारे दिन घर में, ये भी तो बताओ। कितनी देर टीवी देख लो, कितनी देर मोबाइल देख लो, कितनी देर क्या कहते हैं आप कुछ भी कर लोगे।
कुछ न कुछ मैंने कहा ना रोमांच, कुछ अलग अलग से कुछ क्रिएटिविटी करना, ठीक है ना, तो ये चीज़ें ना। और ख़ासतौर पर स्त्रियों को तो इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना चाहिए, अपने पति को पुराने दिनों की याद, नेगेटिव यादें ना दिलाए, ना कोई ताना मारे, उनके अंदर कमी आती तुम्हारे अंदर देखा वो कमी थी, ये कमी, वो नहीं, नहीं, नहीं बिल्कुल नहीं। अब तो अभिनय इस तरह करो कि हम एक दूसरे को कैसे हंसाएं, कैसे एक दूसरे से क्या कहते हैं कुछ ऐसी प्यारी प्यारी बातें करें, जो भी कुछ मतलब मैंने बताया ना, अब आप बुजुर्गियत का लुत्फ उठा ले, उठा ले, लुत्फ उठा ले, बुजुर्गियत का लुत्फ उठा ले, आपको कोई परेशान ना करे, आप बस उड़ती हुई चिड़िया की तरह, बहते पानी झरने की तरह आप बहो, आपको जहाँ भी जाना जाइए, आप जो भी कुछ अपने हिसाब से उठिए, अपने हिसाब चलिए, आपको कोई टोकने वाला नहीं हो, ताने सुनाने वाला नहीं हो, कुछ कहने वाला नहीं हो, उसको बोलते हैं आनंद, परमानंद। अब आप धर्म में चलिए, समाज में चलिए, देश में, देश में, देश धर्म समाज के लिए करिए, आप अपना कुछ भी करिए, मनोरंजन करिए, जैसा करना करिए, ठीक है ना, वो आपके अपने स्वभाव के ऊपर है, लेकिन अपने आप को खुश रखिए, एक दूसरे को खुश रखिए, ताने मत मारिए, एक दूसरे को टोका टाकी मत करिए, एक दूसरे को क्या कहते हैं इस ढंग से मत करिए जिससे कि सामने वाला एकदम बंधन में बन जाइए, उसका अजीब सा लगे। मंगल कामनाएं, नमस्कार। थोड़े को ज़्यादा समझिए, बहुत ज़रूरी है बुजुर्ग, आप बुजुर्गों के लिए, मैं भी बुजुर्ग हूँ, मेरे लिए बहुत ज़रूरी है।